हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है CorelDRAW में JPG format में कैसे सेव करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या है कुछ फाइल्स है। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर File में आके ओपन बोलता हूँ। अभी देखो ये क्या है, एक बोर्ड का design है, यानी एक बैनर का design है, और ये क्या है एक विजिटिंग कार्ड का design है। अभी इन दोनों को क्या है आप JPG में कैसे सेव कर सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। इन दोनों design को कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में ऑलरेडी video बनाया है मैंने, तो उसको क्या है एंड स्क्रीन में देता हूँ, ज़रूर उस video को भी आप चेक कर लेना। अभी देखो ये क्या है दोनों File CDR format में है। तो अभी पहले इस बोर्ड को क्या है ओपन कर लेता हूँ मैं, इसको डबल क्लिक किया मैंने। सो अभी देखो ये क्या है ओपन हो गया। अभी अभी इसको थोड़ा जूम आउट करता हूँ। अभी देखो इसका जो साइज़ है 144 बाय 72 इंचेस है, यानी 12 फीट बाय 6 फीट का एक बैनर है। सो अभी इन सबको सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, पहले File में आता हूँ। File में आके आपको क्या करना है, Export में आना है, यानी कंट्रोल ई आप प्रेस कर सकते हैं। सो अभी इसमें आता हूँ। इसमें आने के बाद देखो अभी ये क्या है Export आपको दिख रहा है। तो अभी देखो इधर क्या है File में आप नाम दे सकते हैं। अभी देखो इसको क्या है एक बोर्ड प्रिंट करके नाम देता हूँ मैं, प्रिंट करके नाम दिया मैंने। और इधर देखो सेव एज टाइप क्या है, इधर JPEG करके है। JPEG का मतलब क्या है, जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप करके है। तो अभी इसको सिलेक्ट रखते हुए इधर अलग अलग formats भी आएंगे। तो अभी इसमें क्या है JPG select रखा है मैंने, और इसको क्या है सिलेक्टेड ओनली रखा है, यानी ये जो बैनर है ये सिलेक्टेड है। अभी मैं Export बोलता हूँ, एक विंडो आ गया। अभी अभी देखो इधर जो कलर मोड आपको दिखा रहा है ये क्या है CMYK है, आपको CMYK रखना है, यानी सयान मजेंटा येलो और ब्लैक आता है। अभी इधर क्वालिटी हाईएस्ट है, इसको थोड़ा ऐसे नीचे स्क्रॉल कर लेता हूँ। सो इधर आपको क्या है, इधर मेंटेन साइज को एक्टिव रखना है, जो साइज आप देते हो वही साइज इधर ले लेता है। और इसका जो resolution है इसको 72 करता हूँ, यानी बैनर प्रिंटिंग के लिए क्या है 72 रखा है मैंने। अभी इतना रख के अभी मैं क्या करता हूँ इसको OK बोल देता हूँ। OK बोलने से देखो अभी ये क्या है JPG format में सेव हो गया। अभी अभी देखो इधर क्या है एम्प्टी स्पेस पे माउस राइट क्लिक करके इंपोर्ट करता हूँ। अभी देखो ये जो बोर्ड प्रिंट करके हमने सेव किया था इधर आ गया ये। इधर आपको ये अभी देखो ये पॉपअप मेन्यू में आपको दिखा रहा है, यानी JPG file format करके आपको दिखा रहा है। इसको डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करके इंपोर्ट करने के बाद अभी देखो इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने से देखो ये सेम साइज का ये क्या है JPG file आ गया। अभी इस तरह क्या है आप JPG file में सेव करके आप प्रिंट के लिए भेज सकते हैं। सो अभी समझो मुझे क्या करना है, एक विजिटिंग कार्ड का भी बनाना है, तो अभी के लिए इसको डिलीट करता हूँ मैं। अभी File ओपन करता हूँ मैं। सो अभी देखो इधर क्या है विजिटिंग कार्ड का ये है, इसको डबल क्लिक करता हूँ। सो देखो अभी विजिटिंग कार्ड का File क्या है ओपन हो गया। अभी अभी इन सबको सेलेक्ट रखते हुए इधर क्या है File में आके Export बोलता हूँ। Export में आने के बाद अभी देखो इसको क्या है विजिटिंग कार्ड प्रिंट करके नाम देता हूँ।
प्रिंट करके नाम दिया मैंने। अभी समझो इसको नंबर ऑफ कॉपीज अप्स वगैरह कैसे रखना है उसके बारे में ऑलरेडी मैंने Video बनाया है, उसको क्या है एंड स्क्रीन में देता हूँ, उसको आप ज़रूर देख लेना। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर विजिटिंग कार्ड प्रिंट करके नाम दिया है। अभी सिलेक्टेड ओनली एक्टिव रख के इसको Export बोलता हूँ। अभी देखो इसको भी क्या है इधर सी एम आई के मोड रखा है। अभी इधर स्क्रॉल कर लेता हूँ। इसको आपको क्या करना है, रेजोल्यूशन 300 रखना है। अभी इधर भी क्या है मेंटेन साइज को एक्टिव रखा है मैंने और इसका रेजोल्यूशन 300 रखा है। अभी इसको ओके बोल देता हूँ। सो, अभी इसको भी क्या है एक बार मैं आपको इंपोर्ट करके दिखाता हूँ। इधर एम्प्टी स्पेस पे माउस राइट क्लिक करो, राइट क्लिक करके इंपोर्ट बोलो आप। इंपोर्ट में आके अभी देखो ये क्या है विजिटिंग कार्ड प्रिंट करके है। इसको डबल क्लिक करता हूँ, अभी इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये क्या है इंपोर्ट हो गया। अभी इस तरह क्या है आप CorelDRAW में JPG format में सेव कर सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।